आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए क्लास टेंथ मैट्रिक बोर्ड छात्रों के लिए दोस्तों मैथमेटिक्स गणित का कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। ये सारे मॉडल सेट के क्वेश्चंस हैं दोस्तों, वो भी आपको बिल्कुल न्यू पैटर्न पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो जितने भी अभ्यर्थी एग्जाम्स देने वाले हैं दोस्तों क्लास टेंथ का बोर्ड परीक्षा 2024 में मैट्रिक एग्जाम्स, उन सभी छात्रों के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। फुल मार्क्स आप लोग को 100 नंबर का होता है, पता ही होगा सबको, जिसमें से आप लोग को 50% जो ऑब्जेक्टिव किया गया है और प्लस 50% लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। 50% ऑब्जेक्टिव की अगर बात करेंगे उसमें आपको 100 ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको चुन चुन के 50 का जवाब देना है। जो आपको ईजी लगता है वही इसी का आपको ओ एम आर सीट में गोला भरना है, ठीक है। 30 आपको लघु उत्तीर्ण रहेंगे, जिसमें से 15 का ही जवाब देना है। 8 आपका दीर्घ उत्तीर्ण मतलब 5 नंबर के रहेंगे, जिसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ 4 का जवाब देना है, ठीक है। तो इस तरीके के आप लोग को परीक्षा पैटर्न रहने वाले हैं। तो चलिए हम लोग एक एक प्रश्न देखते हैं। ये सारे मॉडल सेट पे आधारित प्रश्न रहेंगे, जिसमें आप लोग को हर चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे। तो वीडियो को अंत तक सभी देखना, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए होगा और यहाँ से काफ़ी चीज़ आपको सीखने देखने को मिलेंगे। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं दोस्तों, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है इस चैनल का, Stark study dot com, Google पे लिखना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे आप लोग को हर सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा सारे, ठीक है, शेयर भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ताकि आगे के वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग पहला प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। अंत तक सारे देखना, हर एक चीज़ मैं बताऊंगा डिटेल्स में, ताकि आपको इस तरह के प्रश्न आएंगे एग्जाम्स में तो आपको छूटे नहीं, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहला प्रश्न कहा गया है, यदि A X square plus B X plus C बराबर अगर जीरो है कि अगर मूल समान हो तो निम्नलिखित में से कौन सत्य होगा। जब भी कोई इक्वेशन दिया रहेगा द्विघात समीकरण, ठीक है, और बोला जाएगा कि इसका मूल रूट्स आर इक्वल, मतलब मूल इसका समान है, ठीक है, तो तब क्या सत्य होगा। जैसे ही मूल समान आपको देखने को मिलेंगे तो आप एक ही चीज़ याद रखना कि जो भी इक्वेशन दिया गया है A X square plus B X plus C, ठीक है, और द्विघात समीकरण का जो व्यापक रूप होता है A X square plus B X plus C, ठीक है, बराबर जीरो, इससे तुलना कर देना है। डायरेक्ट क्या करना है, इससे तुलना कर देना। ये है क्या इसका मानक रूप या फिर व्यापक रूप है, ठीक है ना, द्विघात समीकरण का। तो देखने क्वेश्चन जो है ये और ये सेम है, ठीक है, तो हमको कोई भी तुलना करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे ए बराबर हो जाएगा ए, बी बराबर हो जाएगा यहाँ पे बी, और सी बराबर सी हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक चीज़ जानते हैं, अगर मूल समान होता है तो देखो मूल समान हो तो d बराबर क्या होता है जीरो, और d का वैल्यू क्या होता है दोस्तों, b square minus four A C का मान क्या होता है जीरो, ठीक है। तो बी स्क्वायर रखेंगे, माइनस फोर ए सी को इस साइड लेकर जाएंगे तो ये प्लस फोर ए सी हो जाएगा, या तो ये आंसर होगा दोस्तों, ठीक है, या फिर अगर एक और इसमें स्टेप आगे बढ़ेंगे तो बी बराबर प्लस माइनस रूट अंडर में क्या हो जाएगा ये फोर ए सी, ठीक है, ये या फिर ये आंसर होगा। तो ऑप्शंस में हमको देखने से मिल रहा है कि बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी तक रखा गया है, तो यही आपका क्या हो गया, इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो मूल समान होते ही जैसी क्वेश्चंस में दिखे तो आपको डी बराबर जीरो कर देना है और डी का वैल्यू यहाँ पे विवेचक है दोस्तों, उसका वैल्यू होता है B square minus four A C बराबर जीरो, बस आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल प्रश्न था। आगे इस तरह के प्रश्न और आएंगे अगले मॉडल सेट में, तो काफ़ी सारे मॉडल सेट की तैयारी मैं करवाऊंगा दोस्तों आप लोगों को। पचास परसेंट ऑब्जेक्टिव और लघु और दीर्घोत्तर प्रश्न भी मैं बताऊंगा सारा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न है कि x square plus three x plus two, जैसी मैक्सिमम घात दो देखिए तो ये इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये आपका मैक्सिमम यहाँ पे दो घात है तो ये हो गया आपका द्विघात समीकरण, ठीक है। बराबर जीरो हो तो x का मान निम्नलिखित में से कौन सा होगा, पूर्ण पूर्णांक होगा या फिर आपको भिन्न संख्या होगा या फिर अपरिमेय संख्या होगा या फिर वास्तविक नहीं होगा, मतलब अवास्तविक होगा। तो चलिए हम लोग हल कर लेते हैं। X square plus three x plus बारह बराबर जीरो। एक्स का मान का मतलब यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों कि एक्स का वैल्यू हम क्या क्या रखेंगे ताकि इसको कैलकुलेशन करने के बाद ये इस साइड जो है यहाँ पे जीरो आ जाए, ठीक है। तो वही मान होगा, या फिर इंटीजर रखेंगे, पूर्णांक संख्या रखेंगे, भिन्न संख्या रखेंगे, अपरिमेय संख्या रखेंगे, या फिर वास्तविक या फिर अवास्तविक, ठीक है। तो हम लोग हल कर लेते हैं इसको। तो हल करेंगे हम लोग, एक्स बराबर लिखेंगे, हम लोग जानते हैं दोस्तों minus b plus minus root under में b square minus four a c upon two a, ठीक है। जब भी इस तरह का प्रश्न पूछा जाएगा तो आपको आसानी से इसी तरीके से आपको एक्स का वैल्यू निकाल लेना है श्रीधराचार्य के नियम से, फार्मूला सभी को पता ही होगा। तो यहाँ पे देखो बी के जगह पे तीन है, यहाँ पे क्या है ए के जगह पे एक, बी के जगह पे तीन और सी के जगह पे बारह है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, बी के जगह पे माइनस तीन रखेंगे, प्लस माइनस रूट अंडर तीन का स्क्वायर नाइन माइनस चार, ए का मान एक और सी का मान बारह अपॉन टू इंटू एक, ठीक है। इसको हल करोगे तो minus three plus minus root under में देखो नौ में से अगर अड़तालीस घटाएंगे तो यहाँ पे माइनस थर्टी नाइन होगा, अब बट्टा में दो। देखो रूट में कोई भी अगर संख्या में माइनस आ जाए, ठीक है, रूट में अगर माइनस ए कुछ भी आ जाए तो ये जो होगा संख्या दोस्तों ये आपका अवास्तविक हो जाएगा, मतलब ये वास्तविक नहीं रहेगा, ठीक है ना, अवास्तविक इमेजिनरी संख्या हो जाएगा, नॉन रियल हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे माइनस में आ गया तो इसीलिए यहाँ पे क्या होगा, इसका आंसर वास्तविक नहीं होगा, नॉन रियल होगा, ठीक है, समझ में आ रही ना। या फिर डी का वैल्यू अगर निकालेंगे हम लोग दोस्तों यहाँ से डी का वैल्यू, तो ये लेस देन जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि माइनस में है इसका मार्क, ठीक है ना, समझ में आ रही है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो गया यहाँ पे डी हो गया दो का।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगर कोई भी डाउट है तो जरूर कमेंट्स करके बताना सारा। थर्ड नंबर है दोस्तों कि एक वृत्त की परिमाप, ठीक है, परिमाप हम लोग परिधि को ही बोलते हैं, एवं उसका क्षेत्रफल बराबर हो तो वृत्त की त्रिज्या जो होगी वो क्या होगी। देखिए बहुत ही सिंपल प्रश्न है। कहा गया है कि परिमाप, ठीक है, बराबर क्या है दोस्तों, क्षेत्रफल है, और ये दोनों किसका है दोस्तों, तो ये वृत्त का है, ठीक है, क्या है ये, वृत्त का, ठीक है ना, वृत्त के क्षेत्रफल और परिमाप बराबर है। परिमाप को हम लोग परिधि बोलते हैं, तो परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है, ठीक है, और क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से पाई से पाई गया क्योंकि दोनों का मान सेम होता है, एक आर से एक आर चला गया तो आर बराबर क्या बचा, दो, तो यही आर बराबर दो क्या हो गया, ये मात्रक हो गया, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा ये आंसर, ऑप्शन नंबर तीन का एक करेक्ट यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं चार नंबर। कहा गया है कि दो तीन चार पाँच छः के माध्यिका होंगे। माध्यिका मतलब होता है दोस्तों बीच की संख्या, ठीक है, माध्यिका मतलब बीच की संख्या को हम लोग माध्यिका बोलते हैं। कोई भी आपको सीरीज दिया रहेगा उसको हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले या तो फिर हम लोग बढ़ते क्रम में सजाएंगे या फिर हम लोग घटते क्रम में सजाएंगे, ठीक है। लेकिन ऑप्शन क्वेश्चन से दिख रहा है कि दो तीन चार पाँच और छः, ये ऑलरेडी क्वेश्चंस में हम लोग को बढ़ते क्रम में सजा के दिया है, तो इसमें कोई भी छेड़छाड़ हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब माध्यिका निकालेंगे दोस्तों, तो माध्यिका का मतलब मैंने बताया बीच की संख्या, तो इसमें से बीच की संख्या कौन सा है, इधर से गिनेंगे एक दो तीन, इधर से गिनेंगे एक दो तीन, तो मतलब चार जो है यही इसका क्या हो गया माध्यिका। चार क्या है इस सीरीज का, इस टर्म का दोस्तों आपको बीच की संख्या है, ठीक है, चार, तो वही इसका आंसर हो गया। अब इसमें कन्फ्यूजन कब, इसका आंसर हालांकि चार का सी हो जाएगा। अब इसी में एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, अगर आप लोग इसमें तो इतना टर्म था, अगर इसी में हम लोग दो तीन चार पाँच छः और सात लिख देते हैं, ठीक है, एक और टर्म हम लोग बढ़ा देते हैं, तो अब देखो एक दो तीन एक दो तीन, अब दो संख्या क्या आ गया बीच में आ गया। देखो इधर से भी दो गिनोगे तो चार आएगा, इधर से भी एक दो पाँच आएगा, ठीक है। तो अब दो संख्या बीच में आ जाएगा, तब माध्यिका जब निकालोगे दोस्तों तो इसको क्या करोगे, जो भी संख्या बीच में आ रहा है दो संख्या, तो उसको लोग चार प्लस पाँच दोनों को जोड़ देंगे और दो से क्या करेंगे हम लोग डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा चार दशमलव पाँच इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब इस तरह का प्रश्न आएगा तो आपको और भी अच्छे तरीके से बताऊंगा, हालांकि इसका आंसर चार का सी हो जाएगा। चलिए पाँच नंबर देखते हैं कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा जो होती है वो क्या होती है। मान लेते हैं दोस्तों ये कोई वृत्त है, ठीक है, ये आपका इसका त्रिज्या है आर, तो वृत्त की जो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जीवा बोलते हैं, ठीक है। ये जो मैं खींच रहा हूँ अभी वो इसको जीवा बोलते हैं। अब इसी जीवा को खींचते खींचते दोस्तों एक ऐसा टर्म आता है कि जो केंद्र से होकर गुजरता है, ठीक है। वो ऐसा जीवा जो केंद्र से होकर गुजरेगा वो सबसे बड़ा जीवा कहलाएगा, सबसे बड़ी जीवा, सबसे बड़ी जीवा, और सबसे बड़ी जीवा को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डायमीटर बोलते हैं, मतलब व्यास बोलते हैं। व्यास का मतलब होता है दोस्तों दो गुने त्रिज्या, क्या होता है, दो गुने त्रिज्या, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, व्यास कहलाती है। अगला दोस्तों देखते हैं कि एक्स अक्ष के जो निर्देशांक होते हैं वो क्या होते हैं। देखिए एक्स अक्ष पर वाई का वैल्यू हमेशा याद रखना। देखो इसमें बहुत सारे छात्र कंफ्यूज होते हैं कि एक्स अक्ष के निर्देशांक कहा गया है ना, एक्स अक्ष के निर्देशांक कहा गया है दोस्तों, तो हमेशा याद रखना एक्स अक्ष को एक्स लिखेंगे और एक्स अक्ष के निर्देशांक जब बोला जाए तो वाई का वैल्यू क्या रखेंगे, जीरो। तो एक्स कोमा जीरो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सिक्स का ए राइट हो जाएगा, ठीक है। अब यही पूछा जाएगा दोस्तों वाई अक्ष के निर्देशांक। देखो वाई अक्ष के निर्देशांक अगर पूछा जाएगा, ठीक है, तो वाई को वाई रखेंगे और एक्स के जगह पे क्या लिखेंगे, जीरो। तो ये जीरो कॉमा वाई जो है ये वाई अक्ष के निर्देशांक हो गया है, ठीक है, वाई अक्ष के निर्देशांक। समझ में आ रही है ना, मतलब जो आपको अक्ष दिया रहेगा उसको लिख के और बाकी को जीरो लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि वो उस अक्ष पर y का वैल्यू या फिर x का वैल्यू जीरो होगा, ठीक है ना। इसका आंसर सिक्स का ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए सेवन नंबर देखते हैं कि कहा गया कि टू साइन अट्ठावन डिग्री बटा कॉस बत्तीस डिग्री का वैल्यू क्या होगा। बहुत ही सिंपल है, टू साइन अट्ठावन, ठीक है, बटा में है कॉस बत्तीस। देखो एक ट्रिक बताता हूँ, जब साइन और कॉस में कोई भी टर्म दिया रहे और डिवाइड के फॉर्म में, और ये दोनों का वैल्यू क्या होगा, दोनों का वैल्यू जैसे अट्ठावन है प्लस बत्तीस है, इसका अगर जोड़ के नाइन्टी आ रही है तो इसका वैल्यू क्या होगा, एक के बराबर होगा। क्या होगा, एक के बराबर, ठीक है। तो दो गुने एक, तो यहाँ पे दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि ये कैसे आता है मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे दो साइन फिफ्टी एट डिग्री है ना, अब बटा में कॉस बत्तीस डिग्री, तो हम लोग क्या करेंगे, साइन या फिर कॉस को हम लोग कॉस या फिर साइन में बदल देंगे, ठीक है। चलिए हम लोग कॉस को यहाँ पे साइन में बदलते हैं, चलो साइन को हम लोग कॉस में बदल देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो टू साइन नाइन्टी में से कितना घटाएंगे ताकि फिफ्टी एट आ जाए, तो नाइन्टी में से हम लोग थर्टी टू घटाएंगे तो ये फिफ्टी एट आ जाएगा, बट्टा में क्या है कॉस बत्तीस। अब हम लोग एक चीज़ जानते हैं दोस्तों कि यहाँ पे साइन नाइन्टी माइनस थीटा जो होता है वो आपको कॉस थीटा के बराबर होता है। क्या होता है, कॉस थीटा के बराबर। तो टू यहाँ पे देखो साइन हटा तो यहाँ पे क्या बचा कॉस, और थीटा के जगह पे कितना है बत्तीस, तो ये कॉस बत्तीस बटा में नीचे में कॉस बत्तीस, ये क्या हो गया दोनों कट गया तो बचा क्या दो ही बचा ना। इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं, अगर दोनों जोड़ के 90 डिग्री आ रही है आप लोगों का तो हमेशा क्या मानना, एक मान याद रखना जब साइन और कॉस की बात आए तो, ठीक है, और टेन और कॉट का भी बात आएगा तो।
नेक्स्ट है यहाँ पे एट नंबर कि किसी घटनाओं की प्रायिकता का योग जो होता है वो कितना होता है। देखिए जितने भी टोटल प्रायिकता होगा सभी का योग जो होगा वो केवल एक के बराबर होगा, ठीक है। जीरो से एक के बीच में ही प्रायिकताओं का मान होता है। माइनस वन कभी नहीं होगा, दो कभी नहीं होगा, जीरो हो सकता है, एक हो सकता है, या फिर जीरो पॉइंट एक, जीरो पॉइंट टू, मतलब जीरो और एक के बीच में ही होगा। कहने का मतलब दोस्तों जीरो के बराबर, ठीक है, जीरो से बड़ा और हमेशा क्या होगा, एक से छोटा होगा, ठीक है ना, एक से क्या होगा यहाँ पे छोटा होगा, ठीक है ना। जीरो से एक के बीच में याद रखना, जीरो से एक के बीच में होता है प्रायिकताओं का मान, न निगेटिव होगा न इंटीजर में होगा, ठीक है, न एक से बड़ा होगा। अगला देखते हैं नाइन नंबर, कहा गया कि एक चर में रैखिक समीकरण का व्यापक रूप। देखिए दो तीन तरह का प्रश्न पूछा जाता है इसमें, रैखिक, द्विघात, त्रिघात। जब रैखिक का पूछा जाएगा तो ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो होगा, ये हो गया आपका रैखिक, ठीक है। अगर द्विघात पूछा जाएगा तो A x square plus B x plus C हो जाएगा बराबर जीरो, ये हो गया आपका द्विघात। क्या हो गया ये द्विघात। A x cube plus B x square plus C x plus D, ये क्या हो गया दोस्तों आपको त्रिघात। आपको तीन घात तक ही याद रखना है क्योंकि आपके एग्जाम्स में तीन घात तक ही मैक्सिमम पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये तीनों इसका क्या हो गया व्यापक रूप हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर नाइन का ए हो जाएगा जो व्यापक रूप है। चलिए अगला देखते हैं, root under three sec theta बराबर टू, तो थीटा का मान जो है क्या होगा। बहुत ही सिंपल प्रश्न है। देखो यहाँ पे क्या कहा गया कि root under three sec theta है, ठीक है, बराबर टू है। अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से सेक थीटा का मान ये दो, इस रूट थ्री को हम लोग क्या करेंगे नीचे ले आएंगे, ठीक है। तो अब मान याद रखो कि सेक थीटा में किसका वैल्यू, कितने डिग्री का वैल्यू जो होता है वो टू बटा में रूट अंडर थ्री होता है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे याद दोस्तों, सेक थीटा को छोड़ो, हम लोग कॉस थीटा में याद रखेंगे कि किसका मान होता है रूट थ्री बाई टू, क्योंकि उल्टा होता है कॉस का उल्टा सेक होता है। तो रूट थ्री बाई टू जो होता है ये आपको कॉस तीस डिग्री के बराबर होता है, कॉस तीस डिग्री के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, सेक थीटा बराबर यहाँ पे, और कॉस तीस का उल्टा क्या होता है सेक, मतलब सेक तीस, ठीक है, उल्टा कॉस तीस का उल्टा मैंने क्या बोला सेक तीस होता है। तो यहाँ से हम लोग सेक थीटा की जगह पे सेक तीस लिखेंगे, तो सेक से यहाँ पे सेक गया तो थीटा का मान तीस डिग्री हो गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। देखो मैंने आप लोगों को इस तरीके से बताया, हालांकि आपको मान जो है sine cos tan sec cosec cot ये सभी का मान आपको 90 डिग्री तक याद होनी चाहिए, ठीक है ना, तब आप आसानी से बना लोगे। अब देखो यहाँ पे सेक जो तीस डिग्री का वैल्यू होता है, सेक तीस डिग्री का वैल्यू, इसका मान होता है टू बटा में रूट अंडर थ्री, ठीक है ना। अब यहाँ पे सेक साठ डिग्री का वैल्यू अगर पूछा जाएगा तो ये दो होता है, समझ में आ रहा है ना। और सेक पैंतालीस का मान पूछा जाएगा तो रूट अंडर टू होता है, ठीक है। इसको याद रखोगे तब आपको आसानी से बनते हुए क्वेश्चन चले जाएंगे। अगला देखते हैं दोस्तों कि जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर रेकरिंग का परिमेय संख्या में रूप में परिमेय रूप में लघुत्तम रूप कौन सा है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है ये भी। कहा गया है कि जीरो पॉइंट थ्री है उसके ऊपर रेकरिंग है, तो हम लोग जानते हैं दोस्तों रेकरिंग हटाएंगे, नीचे में नौ सटेगा तो यहाँ से एक से तीन कट जाएगा, तो इसका वैल्यू जो होगा एक बटा तीन होगा। क्या होगा, एक बटा तीन। यही ऑप्शन नंबर सी जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। मतलब जितना भी रेकरिंग रहेगा उतना नीचे में नौ आ जाएगा, ठीक है, बट्टा में। अगला है कि three plus two root three कौन सी संख्या, बहुत ही सिंपल है, पूछा जाता रहा है दोस्तों। कहा गया है कि three plus two root under three कौन सी संख्या है। तो देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ दोस्तों यहाँ पे कि कोई भी संख्या अपरिमेय संख्या में परिमेय संख्या अगर जुड़ता है तो हमेशा क्या होता है, अपरिमेय संख्या कहलाता है, ठीक है। अब बताओ हमको यहाँ पे तीन कौन सी संख्या है, तीन है आपका परिमेय, टू रूट थ्री कौन सी संख्या, ये है आपका अपरिमेय, क्योंकि रूट अंडर थ्री है और रूट का जिसका हम लोग पूर्ण वर्ग नहीं निकाल सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, अपरिमेय संख्या। तो जब भी परिमेय और अपरिमेय का जोड़ होगा या फिर घटाव होगा दोस्तों, क्या होगा, या तो हम लोग जोड़ेंगे या फिर घटाएंगे, तो हमेशा क्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। मैं भाग और गुना की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि भाग और गुना में चेंजेज हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो गया, इरेशनल नंबर, मतलब अपरिमेय संख्या ही कहलाएगा, ठीक है ना। बारह का बी। तेरह नंबर देखते हैं कि बहुपद x square plus five x minus six बराबर जीरो नहीं है, ये बहुपद दिया गया है, इसका पूछा गया घात। देखिए जब भी डिग्री पूछा जाएगा मतलब घात पूछा जाएगा तो आपको हमेशा याद रखना है महत्तम घात, ठीक है, महत्तम घात, ठीक है, न्यूनतम वाला नहीं। जब भी घात की बात आएगा तो महत्तम आपको देखना है कितना है। तो इस, इस इक्वेशन में, इस बहुपद में देखो मैक्सिमम घात कितना है, दो है, तो यही क्या हो गया आपका घात कहलाएगा, ठीक है, महत्तम घात। ऑप्शन नंबर आपको डी यहाँ पे राइट हो जाएगा, तेरह का डी। चौदह नंबर देखते हैं कि द्विघात समीकरण का मानक रूप कौन सा है। अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ाया कि तीन तरह के मानक रूप, रैखिक, द्विघात और त्रिघात का मैंने आपको टोटल तीनों बताया, ठीक है। तो समीकरण है तो समीकरण में जीरो आपको लगाना है। देखो क्या होगा, A x square plus B x plus C, और यहाँ पे A not equal to zero होगा, बराबर जीरो, जहाँ पे A not equal to zero. अब बताओगे यहाँ पे भी लिखा है तो बहुत सारे छात्र इसको क्या करेंगे, सही कर देंगे जल्दी जल्दी में, लेकिन ये आपका क्या हो गया, गलत हो जाएगा, क्योंकि द्विघात समीकरण है और समीकरण जब भी पूछा जाएगा तो हमेशा क्या करना, जो भी इक्वेशन आपको है उसके बराबर में जीरो लिखना ही पड़ेगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, राइट आंसर, चौदह का सी। चलिए पंद्रह नंबर देखते हैं दोस्तों। कहा गया है कि यदि एपी का एनवा पद, एपी का एनवा पद है, ठीक है, जब पहला पद ए सार्वंतर डी हो तो एनवा पद ज्ञात करें। देखिए टी एन, टी एन बराबर क्या होता है, ठीक है, जब हम लोगों को पहला पद मतलब फर्स्ट टर्म ए का वैल्यू पता है, यही दिया है, और सार्वंतर आपको पता है, सार्वंतर क्या है, डी है, ठीक है, और पदों की संख्या एन है, क्या है, पदों की संख्या एन है। इसका फार्मूला होता है दोस्तों टी एन बराबर A plus N minus one into D, ठीक है। तो हम लोग को एनवा पद ए के जगह पे क्या है, पहला पद के जगह पे ए ही दिया है, एन एन के जगह पे पदों की संख्या भी एन ही है, एन माइनस वन, और डी के जगह पे भी आपको डी ही है। यही क्या हो गया, इसका आंसर हो गया A plus N minus one into D. तो A plus N minus one into D किस में है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर पंद्रह का ए में है, यही इसका क्या हो गया, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों सिक्सटीन नंबर, कहा गया कि सभी वृत्त जो होते हैं वो क्या होते हैं। देखिए सभी वृत्तों की बात हो रही है, तो चलिए मान लेते हैं ये, ये भी आपका वृत्त है, ये भी क्या आपका वृत्त है, ये भी क्या आपका एक वृत्त है, ये भी क्या आपका एक वृत्त है, ठीक है। तो बोला गया है ये मान लेते हैं एक, ये मान लेते हैं इसको हम ए बी सी और डी, मतलब बोला गया कि सभी वृत्त जो होते हैं वो क्या होते हैं, सर्वांगसम होते हैं, समरूप होते हैं, असमरूप होते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। अब देखो दोस्तों इस चारों आप लोग वृत्तों को गौर से देखोगे, सिर्फ और सिर्फ आकार में बड़ा है, क्या है, आकार में बड़ा है, बाकी इसका रूप जो है एक ही है, क्या है इसका सिमिलर है, रूप अलग मतलब एक ही है। ये भी आपको गोल दिखेगा, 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 ठीक है। इसमें भी 360 डिग्री का कोण बनेगा, इसमें भी 360 डिग्री, इसमें भी 360 डिग्री, इसमें भी 360 डिग्री, समझ में आ रही ना। इसमें भी आपको एक त्रिज्या है, इसमें भी आपको एक त्रिज्या, इसमें भी आपको एक त्रिज्या है। तो ये आपको क्या हो गया, सभी वृत्त जो है एक, एक दूसरे के क्या है, समरूप है, क्या है, समरूप है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, समरूप। अब इसमें एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, ये तो आपको हो गया वृत्त के बारे में। अगर इसी में पूछ दिया जाए दोस्तों आप लोगों से कि सभी समबाहु त्रिभुज क्या होता है, सभी समबाहु त्रिभुज, ठीक है, सभी समबाहु त्रिभुज की बात हो रही है, तो सभी समबाहु त्रिभुज जो होते हैं वो भी समरूप होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, समरूप होते हैं। समबाहु त्रिभुज की बात हो रही है, ठीक है ना, क्या होता है, समरूप होते हैं। समरूप और सर्वांगसम, अगर इसमें से ऑप्शंस रहता है यहाँ पे समरूप और सर्वांगसम दोनों, तो वो आंसर हो जाता है, ठीक है। अगर नहीं है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, समरूप मानेंगे। ऑप्शन नंबर सोलह का बी। सत्रह देखते हैं हम लोग। <coughs> बिंदु पी माइनस चार कॉमा पाँच में भुज है। भुज किसको बोलते हैं दोस्तों हम लोग, एक्स अक्ष को भुज बोलते हैं और वाई अक्ष को कोटि बोलते हैं, ठीक है। वाई अक्ष को क्या बोलते हैं हम लोग, कोटि बोलते हैं। तो एक्स बराबर भुज, वाई बराबर कोटि, तो ये हो जाएगा आपको पी माइनस चार कोमा पाँच, तो ये आपका हो गया भुज, क्या हो गया, भुज। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, भुज। अगला देखते हैं कि वन प्लस टेन स्क्वायर है बट्टा में है वन प्लस कॉट स्क्वायर है। बहुत ही सिंपल है, इसको फार्मूला बेस्ड हम लोग लिख सकते हैं। जैसे हम लोग जानते हैं कि sec square A minus tan square A का मान होता है वन, उसी तरीके से होता है एक कॉसेक स्क्वायर ए माइनस आपको होता है कॉट स्क्वायर ए बराबर होता है वन, ठीक है। तो देखो अगर सेक स्क्वायर ए को हम लोग रखेंगे और इस माइनस टेन स्क्वायर ए को उस साइड लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा one plus tan square A. उसी तरीके से कॉसेक स्क्वायर ए को इस साइड रखेंगे बराबर कॉट स्क्वायर ए को उस साइड लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा one plus cot square A, ठीक है। हमसे मांगा क्या गया है दोस्तों, one plus tan square A अब बटा में one plus cot square A. अभी हम लोग जस्ट मान निकाले हैं, इसका वैल्यू सेक स्क्वायर ए के बराबर होता है बटा में इसके बराबर कॉसेक स्क्वायर ए के बराबर होता है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, कॉसेक स्क्वायर ए को हम लोग लिख सकते हैं दोस्तों, इसको वन बटा में कॉस स्क्वायर ए बिल्कुल लिख सकते हैं क्योंकि उल्टा होता है, और इसको लिख सकते हैं वन बटा में साइन स्क्वायर ए। अभी साइन स्क्वायर ए को ऊपर लेके जाएंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए अब बटा में है कॉस स्क्वायर ए, तो साइन स्क्वायर ए बटा में कॉस स्क्वायर ए क्या हो जाएगा आपको टेन स्क्वायर ए के बराबर हो जाएगा। तो यही आपका इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, अठारह का डी। चलो उन्नीस नंबर देखते हैं कि एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है। मान लेते हैं दोस्तों ये कोई आपका एक वृत्त है, ठीक है, मान लेते हैं ये आपका कोई एक वृत्त है। क्या बोला गया है, इसकी कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है। मान लेते हैं कोई बिंदु है तो इससे इस एक स्पर्श रेखाएं हो गया, इससे एक स्पर्श रेखाएं हो गया, इसमें न बोला गया है कि एक बिंदु से, ठीक है, इसमें बोला गया कि एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है। तो एक बिंदु यहाँ भी होगा, एक बिंदु यहाँ भी होगा, तो ऐसे हम लोग खींचेंगे, ठीक है, फिर ऐसे खींचेंगे, मतलब हर तरीके से हम लोग खींच सकते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए एक वृत्त पर अनंत स्पर्श रेखाएं हो सकती है। कितने अनंत स्पर्श रेखाएं। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में 19 नंबर क्वेश्चन में ही एक पॉइंट जोड़ दिया जाए कि एक वृत्त पर, एक वृत्त पर एक बिंदु से, क्या कहा गया है, एक बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं खींचे जाएंगे। जब ये प्रश्न आप लोगों से पूछ दिया जाए ना, तब इसका आंसर जो होगा केवल और केवल दो स्पर्श रेखाएं। कितने? केवल दो स्पर्श रेखाएं खींचे जा सकते हैं। समझ में आ रही ना, केवल दो होगा एक बिंदु से, ठीक है। जब पूछा जाए कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है तो अनंत होगा, इनफाइनाइट होगा, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अगला है कि वर्ग की भुजा एवं विकर्ण के बीच का अनुपात कितना होता है। वर्ग की भुजा, ठीक है, वर्ग की बात हो रही है, उसका विकर्ण का अनुपात पूछा गया है। तो मान लेते हैं दोस्तों ये कोई आपका वर्ग है जिसकी भुजा ए ए ए मान लेते हैं, ठीक है, और ये मान लेते हैं इसका एक विकर्ण है, ठीक है ना। जब ये समकोण त्रिभुज होता है यहाँ पे 90 डिग्री, ये आधार, ये लंब, ये कर्ण हो गया, तो कर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, रूट अंडर में आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, तो root under A square plus root under A square, तो ये root under two A square हो जाएगा, ठीक है। तो ए बाहर आ जाएगा तो ए रूट टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए रूट टू, ठीक है। भुजा हम लोगों ने क्या माना है ए, और विकर्ण क्या निकला है ए रूट टू, तो ये से ए गया तो बचा क्या आपका वन बटा में रूट अंडर टू। तो यही क्या होगा, भुजा और विकर्ण का जो अनुपात होगा वन बटा में रूट टू, वन अनुपात रूट टू। ऑप्शन नंबर आपको बी याद रखना है, बहुत ही सिंपल प्रश्न था, ठीक है। ऐसे याद रखना है कि वर्ग की भुजा अगर ए है तो विकर्ण उसका होगा रूट अंडर टू गुने भुजा, ठीक है, या फिर ए रूट टू भुजा गुने रूट टू। अगला देखते हैं छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार जो होगा वो क्या होगा। देखिए दशमलव प्रसार अगर कोई संख्या पी बाई क्यू के रूप में हो और पी और क्यू में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, ध्यान से सुनो क्या बोला जा रहा है, पी और पी बटा क्यू के रूप में हो कोई भी फॉर्म, ठीक है, कोई भी आपको फ्रैक्शन दिया है, पी और क्यू में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड मतलब कोई भी दोनों में कॉमन नहीं होनी चाहिए। जैसे तीन बटा पंद्रह जो है इसमें कॉमन है, ठीक है, तीन पंचे पंद्रह, तो ये एक बटा पाँच होनी चाहिए, दो बटा में पाँच होनी चाहिए, ठीक है, मतलब कोई भी कॉमन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। मैं सिंपल उदाहरण दिया छोटा सा, बड़ा बड़ा संख्या भी हो सकता है यहाँ पे।
और क्यू का गुणनखंड, क्यू का जो गुणनखंड होगा वो दो और पाँच के रूप का होना चाहिए, ठीक है, दो और पाँच के रूप का होना चाहिए, दो के पावर एम या फिर पाँच के पावर एन कुछ भी हो रहे हैं, लेकिन दो और पाँच, दो और पाँच के अलावा कुछ भी आ जाए, तीन आ जाए, ठीक है, सात आ जाए, ये सभी संख्या क्या हो गया, अशांत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अशांत। इसको पहले समझ लेते हैं। दो और पाँच जैसे ही आएगा तो इसको हम लोग क्या करेंगे, शांत, शांत प्रसार बोलेंगे, ठीक है। और दो और पाँच के अलावा कुछ भी आ जाए, के अलावा कुछ भी, दो और पाँच के अलावा, दो और पाँच भी रहेगा ना, ठीक है, और उसके अलावा अगर तीन आ जाएगा तो वो आपका अशांत हो जाएगा, ठीक है, कुछ भी संख्या। जैसे अभी हम लोग क्वेश्चंस दिया गया है इक्कीस नंबर, इसको हम लोग हल करते हैं। देखो सिंपल तरीके से आपको समझ में आ जाएगी। क्या क्या आ गया, छः बटा में पंद्रह। अब देखते हैं दोस्तों इसमें कॉमन है, कुछ कॉमन है ना, तो हम लोग कटा देते हैं, तीन दूनी छः और तीन पंचे पंद्रह, ये दो बटा में पाँच आ गया, ठीक है। अब देखो ये तो सिंपल है, इसको भाग दोगे आप लोग जीरो पॉइंट फोर, ये कट जाएगा आसानी से, तो ये तो हो जाएगा शांत दशमलव प्रसार। अब इसी में अगर बड़ा बड़ा संख्या दे दिया जाए, ठीक है, जैसे आपको आठ बटा में पंद्रह दे दिया जाए, ठीक है, अब इसको कटाओगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन करना होगा, लेकिन इसमें देखते हैं सबसे पहले उभयनिष्ठ गुणनखंड है नहीं है, कॉमन नहीं है कुछ भी, तो इसको हम लोग दो ट-, मतलब इसका फैक्टराइज करेंगे पंद्रह का, तो ये देखो ये हो जाएगा आपको तीन पंचे पंद्रह, ठीक है, आठ बटा में तीन गुने पाँच है ना, तीन और पाँच आ गया, तो ये कभी भी आपका क्या होगा, ये नहीं कटेगा, क्या होगा, नहीं कटेगा, ठीक है ना, तो ये आपका हो जाएगा अशांत, ये क्या हो गया, अशांत दोस्तों, समझ में आया ना। ये कभी भी जैसे जीरो पॉइंट फोर कट गया ना, ये आठ बटा पंद्रह कभी नहीं कटेगा, आप भाग देख के देख लो, ये आपको भाग लगते चला जाएगा इसमें, ठीक है, कभी भी नहीं कटेगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अशांत दशमलव प्रसार बोलते हैं। अगला देखते हैं बाईस नंबर, यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद के शून्यक हो तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा। ये होल स्क्वायर है दोस्तों, ठीक है, X square plus seven X plus दस के शून्यक अल्फा बीटा है, मूल, मूल क्या है इसका, अल्फा बीटा है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर क्या होगा, बहुत ही सिंपल है। तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, तो सबसे पहले हम लोग इस इक्वेशन से अल्फा प्लस बीटा निकाल लेते हैं। माइनस बी अपॉन ए होता है, तो माइनस बी के जगह पे माइनस सेवन, ए के जगह पे एक, तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस सेवन निकला, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही सिंपल प्रश्न था। अगला देखते हैं, द्विघात बहुपद के शून्यक होंगे, शून्यक निकाल लो भाई, X square plus three X plus two, ठीक है, बराबर जीरो। तो शून्यक ये ऑप्शन से भी निकाल सकते हो कि जो भी ऑप्शन आपको सूट कर रहा है और जीरो के बराबर आया तो वही इसका आंसर हो जाएगा। हालांकि आप गुणनखंड विधि से भी निकाल सकते हो, दोनों को मल्टीप्लाई करो इसको इसको, तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। अब थ्री एक्स को दो टर्म में लिखो दोस्तों, ठीक है, थ्री एक्स को दो टर्म में लिखो, two x plus x multiply करके टू एक्स स्क्वायर भी आ जाए और जोड़ जार के थ्री एक्स भी आ जाए, तो ये फिट हो रही है। तो x square plus two x plus x plus two बराबर जीरो, यहाँ पे एक्स कॉमन आएगा तो x plus two plus one common आएगा तो एक्स प्लस टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा x plus one into x plus two, तो ये एक्स बराबर माइनस वन और माइनस टू किस ऑप्शन में है, माइनस वन और minus two, option number A, यही इसका क्या हो गया आंसर हो जाएगा। तो इसका ए इसका शून्य कहलाएगा, ठीक है। ट्वेंटी फोर है कि महत्तम समावर्तक ए बी इंटू एक्स लघुत्तम समावर्तक ए बी गुना है लघुत्तम समावर्तक ए बी। देखो जब भी पूछा जाएगा महत्तम समावर्तक ए और बी का और लघुत्तम समावर्तक, तो हमेशा याद रखना दोस्तों एच सी एफ गुने एल सी एम जो होता है वो दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है ए गुने बी के बराबर, तो ये होता है ए गुने बी के बराबर, ठीक है। ऑप्शन नंबर चौबीस का डी। चलिए पच्चीस देखते हैं कि क्या कहा गया है दोस्तों कि थ्री कॉट ए बराबर चार, तो साइन ए का वैल्यू क्या होगा। बहुत ही सिंपल है, कॉट ए का वैल्यू यहाँ पे चार बटा में तीन है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बी बटा में पी, पी बटा बी होता है टेन थीटा में, तो ये उल्टा हो जाएगा बी बटा पी। यहाँ से हम लोग एच का वैल्यू निकालेंगे, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पाँच। तो साइन ए का वैल्यू निकालना है, तो साइन ए का वैल्यू होता है पी बटा में एच, लंब बटा में कर्ण, पी दिया गया आपको तीन और कर्ण निकाले हैं पाँच, तो यही इसका क्या हो गया आंसर हो गया तीन बटा पाँच, ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे एक से लेकर ट्वेंटी फाइव तक क्वेश्चंस किए हैं, ठीक है। ये सारे मॉडल सेट पे आधारित क्वेश्चंस थे, मॉडल सेट का, जिसमें से आप लोगों को हर सब्जेक्ट के, हर चैप्टर सॉरी हर चैप्टर के मैथ का क्वेश्चंस था, ठीक है। इसी तरीके के काफ़ी सारे मॉडल सेट आने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में दोस्तों। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Stark Study dot com, Google पे लिखना, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो ज़रूर कमेंट्स करके बताना। चलिए मैं मिलता हूँ अगले सेट में मैथ्स का और साइंस का, ठीक है। सारे सब्जेक्ट लेकर आऊँगा मॉडल सेट के रूप में, तो बने रहना दोस्तों और वीडियो को हर जगह शेयर भी करते रहना।